वासब गाइज वेलकम बेक टू माई चैनल उदत व्लोग्स तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए के खास चीज लेके आए हूँ जो भी कार होने रहे हैं उनके लिए और वो काफी चीप रहने वाली है और काफी डेली यूज में आपके काम आती है वो और काफी लोग होत की जो की हर किसी कारवन और के मास होन अच्छी है और यह काफी पोर्टेबल है जीरा वैक्यूम किलिनर और गाइज यह यह योजो कंपनी लिए नाम से मिल जाएगा फिल्प कार्ट के ओपर या अमेजन के ओपर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूगा तो गाइज यह अच्छे से यूज़ करता हूं तब जाके मैं इसका फीडबैक वीडियो बना रहा हूं और एक अच्छा बजट के अंदर चीप बजट के अंदर कह सकते हैं आपको यह वैक्यूम किलिनर रहने वाला है और गाइज ट्रस्ट लिए मैंने इसको काफी यूज़ करने के बाद यह वीडियो बनाने का सोचा क्योंकि इस प्राइज सेग्मेंट के अंदर आपको इससे बढ़िया वैक्यूम के लिए नहीं मिलने वाला तो इसके अंदर आपको बाकी मैंने इसके अन्बॉक्सिंग को पहले कर चुका और यूज़ भी कर चुका तो आपको इसके अंदर ए आपको ऐसा कुछ बैग मिल जाता है इसको केरी करने के लिए और आपको कमपनी ऐसी कुछ पाइप ओफर करती है इसके साथ मतलब यह बैसकल इसके काम में आता है जैसे कोई सीट के नीचे आपका जहां तक हाथ नहीं पोच रहा तो आप इसको जोइंट करके और आगे दू आपको यह पाइप के आगे कुछ जोड़ना हो और आगे नोजल चेंज करना हो यह मिल जाता है और यह बिल्कुल बारी के नोजल मिल जाती है जैसे मतलब कोई डैशवोड के अंदर या फिर आप जो बोटल होल्डर होता है आपके वहां तक आपका हाथ नहीं पोच पारा या फिर सीट की जो एजिस होती है किनारिया जहां तक हाथ नहीं पोच पारा मैं इसको पक्रणा करने है मैं uste कितना उत्र सीद रायर है। इसके बाद मेरे कही ना कही इंटियर गंदा हुचांता है। जब कि मैंने में लग रखी हैं उसके बाद भी ऐसे बिल्कुल बारीक डस्ट टाइप की ऐसे जो साइडों में से चली ही जाती है तो उस केस में मैं कोई कप्रे उपर से यूजने का था सिधा वैक्यूम कनेक्ट कर रहा इससे कर लेता हूं वैक्यूम से और यह सिर्फ दो मिन आने को तो आपको 600 के अंदर भी देखने को मिल जाएगा और आराम से सेम ऐसे ही रहेगा ऐसे ही स्ट्रेक्चर रहेगा लेकिन गाईज बट जो में चीज आती है जो इसके अंदर जो मोटर आती है जो शक करती है सक्षन पावर होती है वो इतनी ज़्यादा पावरफूल है जब आप इसको यूज करोगे तो और जब आप कोई भी मतलब डस वगरा क्लीन कर रहे होगे तो इतनी सक्षन पावर इतनी ज़्यादा है इसकी यह पीछे की तरह फोर्स करेगी मतलब ऐसे आपको लगेगा कि आप कुछ क्वालिटी की चीज यूज कर रहे है आने को तो य वेलेंडर के अपरोस्क पड़ा थे और मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा तो गाईज अभी चेक करता है मैं आपको इस अच्छे से वर्क करता है और कितनी वायर लेंथ इसकी रहने वाली है एन गाईज मैं हमेशा यह वाली जो नोजल यह यूज करता हूँ क आपके जो सिग्रेट लाइटर होता है या फिर फोन चार्जिंग होता है अप लग उसके अंदर इसको कनेक्ट करना पड़ता है यह 12 वोल्ट का होता है तो मैं यह रिकमेंड करूँगा कि जब भी आप इसको यूज करो वैक्यूम को तो गार स्टार्ट करके फिर यूज कर होगे तो बैटरी कहीं न कहीं थोड़ी बूड़ डाउन होती है तो आप तो 2-3 मिनिट का काम होगा तो आप कार स्टार्ट करके फिर इसको यूज करें तो मैं कार स्टार्ट कर लेता हूँ और यह जो चार्जिंग सॉकेट है यहां से अटाके अब यह लगा लिया है और ग अच्छी क्वालिटी की चीज यूज कर रहे हैं और यह जब आप इसको क्लीन करोगे अपने इंटीर को जैसे यह मैं कर रहा हूँ तो यह जब शक करेंगी दस्ट करेंगी तो यह पीछे की तरह फोर्स लगाएगी मतलब इतनी मतलब अच्छी तरीके से वक्त करती है वाइ इसकी सक्षिन पावर इतनी जदा है कि मैं इसको थोड़ी तर यहां पर रोक रहा हूँ ना इसको तो यह मैंटिंग है इसको भी खीच रही है तो मेरे तो काफी वर्थिट लगी और जो छोटी-छोटी जस्ट पार्टिकल है आप इससे अच्छी खासी एक सीडान और एक अच्छी खासी एसवी को क्लीन कर सकते हैं इसीली क्योंकि अब देखो यह मेरी फॉर मेंटर सब फॉर मेंटर की का रहे है उसके बाद भी इसकी जो डिगई है उसके यहां तक आ रही है अब ही कर देता हूं कार बंग और इसको डाल करता हूं चारजिंग लगत से एंड आइज अब आपको यह ज़से आप क्लीं कर लेते हूं उपनी कार उसके बाद आपको इसको जो वैक्यूम क्लीनर है इसको भी कैसे वाश करना है मतलब कैसे क्लीन करना है यह मैं बताता हूं यहां से आपने नोजल अटाई और यहा ईसको filter करता है तो देखो गाईस अभी अभी फिलाल जो मैंने यह जो यह यह उसका कच्रा जैसा कार के अंदर होता है जैसे यह इंटिक के लिएए तो इसको आप जब भी आप अपनी कार इंटिरेगर क्लीन करो उसके जस्ट वाद आप इसको जब रखें वैक्यूम को तैसे साफ करके तर रखें और अच्छे से इसका फैल्टर ऐसे फरस के ओपर शाफ कर ले तो लिटरली गाईज मेरको इस प्राइज रेंज में मेरको एक काफी पावर्फुल मसीन लगी और काफ इतनी प्रोपर तरीकी के से जो डस्ट है कार की बिल्कुल वारिक वो क्लीन नहीं कर पाता था जो यह वर्क करता है यह मैंने को 1200 के अप्रोक्स पड़ा और काफी वर्थ इत लगा तो काईज मैं रिक्मेंड करूंगा आप जाके इसको पर्चेस कर सकता है और यह हर कारोनर क पास होना अची है क्योंकि अगर आप भार से कार वोश करवाते हैं तो डेली आप खुद से नहीं कर पाते हैं लेकिन यह काफी पोर्टेबल है आप इसको इजी से कैरी करके आप अपनी कार के लिगगी के अंदर रख सकते हैं जब आपको जरुत पड़े जब आपको लगे तो वीडियो को लाइक करदेना शेयर करदेना और चैनल पर नए तो चैनल को सबस्काइब करदेना और बेल आइकन को प्रेस करदेना तो गाइस वीडियो देखने के लिए थेंक यू सो माच